ओके क्लास, ये हमारे पास थर्ड केस है, ठीक है। फर्स्ट केस क्या था, टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स में से आपको कुछ जो चूज़ करने हैं लेटर्स, ठीक है, वो हो जाएगा N P R। Second case मैंने आपको बताया कि फर्स्ट डिजिट अगर हम फिक्स कर दें, ठीक है। थर्ड आपके पास केस क्या है, थर्ड केस हमारे पास यहाँ पे है come together. Third case is come together, ठीक है। अब क्या कम टुगेदर, देखो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन एक लिखा है आपके पास यहाँ पे, how many words can be form of the letters of the word reason. ये वर्ड मैंने लिया है reason, such that the vowels come together, यानी कि ये जो वर्ड है, ठीक है, ये वर्ड आपके पास क्या है, ठीक है, वर्ड है हमारे पास रीज़न। ओके, अब ये कह रहे हैं कि ये जो रीज़न वर्ड है इसमें से आप वोवल्स जो हैं उनको कम टुगेदर करें, उनको एक साथ लिखें, ठीक है। अब वोवल्स हमारे पास कौन-कौन से वोवल्स हैं इसमें, ए ई ओ, ठीक है, ये तीन वोवल्स हैं हमारे पास, ए ई ओ। बाकी जो रेस्ट ऑफ वर्ड्स क्या है हमारे पास, आर एस एन, ठीक है, ये तीन हमारे पास क्या है वोवल्स, और बाकी ये हमारे पास अनदर वर्ड्स, अनदर वर्ड्स, ठीक है, अनदर वर्ड्स, ये तीन वोवल्स हैं और ये तीन हमारे पास अनदर वर्ड्स हैं। अब वो ये कह रहे हैं कि ये जो तीन वर्ड्स जो हैं, तीन वोवल्स जो हैं हमारे पास, ये हमारे पास एक साथ आने चाहिए, बाकी इनकी अरेंजमेंट कुछ भी हो उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब ये जो तीन वोवल्स हैं ए ई ओ, ठीक है, अगर मैं इस तरह से बॉक्स बना के बता देती हूँ, ए ई ओ, बाकी जो वर्ड है आर एस एन, ठीक है, ये जो तीन वर्ड्स हैं ए ई ओ, ये एक साथ आनी चाहिए, बाकी ये जो तीन है ये किसी भी तरीके से आ सकते हैं, एस पहले लिख दो, आर बाद में लिख दो, एन ऐसे लिख दो, आर इधर चला जाए, किसी भी तरीके से इनकी चेंजिंग हो सकती है, लेकिन ये जो तीन हैं ये हमेशा साथ आएंगे। अब ये तीन हमेशा साथ आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं बोला कि ए को पहले रखो फिर ई को बाद में रखो, ओ को नहीं, इनके अंदर भी आपस में इनकी शफलिंग हो सकती है, यानी कि मैं इसको ई ए ओ इस तरह से चेंज कर सकती हूँ, लेकिन इनकी चेंजमेंट से इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये किसी भी तरीके से चेंज हो सकते हैं। ये जो है, लेकिन ये आएंगे साथ, ठीक है, कम टूगेदर। अब देखो ये पूरा एक साथ आएगा तो इसको हमने कह दिया, ये पूरा सर्कल जो है ये हमेशा एक साथ आएगा, जिसको हमने कह दिया वन, एक टर्म बन गई, एक, एक आपके पास ये फॉर्म बनेगी, ठीक है। इस पूरे कम टुगेदर को हम वन सपोज करेंगे, वन ये हो गया, बाकी अल्फ़ाबेट्स ये हो गया टू, ये हो गया थ्री और ये हो गया फोर। It's mean आपके पास जो एन है, ठीक है, आपके पास जो एन है टोटल नंबर्स, एक वन two three four N क्या हो गया इसमें फोर ठीक है? इसमें आपके पास एन क्या हो गया फोर अब इसमें हमारे पास ये है कि जब हम ये जो वन है, इस पूरे को हमने एक सपोज़ किया है तो इनके अंदर भी तो चेंजिंग हो रही है ए ई ओ ये आपस में भी तो एक दूसरे से चेंज हो रहे हैं तो इसके भी थ्री आउट वेव्स बनेंगे। कितने टोटल है? एक, दो, तीन तो थ्री इसमें आपके पास थ्री आउटवर्ड्स बनेंगे। तो यानी कि इस एक के अंदर तीन अल्फ़ाबेट्स हैं जो आपस में एक दूसरे से चेंज हो रहे हैं। ठीक है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, इसको सॉल्व कैसे करेंगे अब हम कि three factorial multiply by N P R right ये थ्री फैक्टोरियल क्यों? क्योंकि इस वन वर्ड में आपके पास तीन जो आउटकम्स हैं, वो आपस में चेंज हो रहे हैं कम टुगेदर हैं चेंज हो रहे हैं आपस में। ठीक है तो ये आपके पास हो गया थ्री फैक्टोरियल अब इसमें एन क्या हुआ? एन हुआ टोटल फोर इसको हमने वन सब वन किया था क्योंकि ये एक वर्ड बनता है, एक साथ आ रहा है तो वन बनेगा ये। तो ये हो गया आपके पास एन is four P अब है भी टोटल आपके पास क्या है? वन टू थ्री फोर ठीक है? और चूज़ भी हम कितने कर रहे हैं? इस पूरे को एक ही कंसीडर कर रहे हैं। चेनिंग भी इनके अंदर ही हो रही है आर एस एन तो ये आर भी हमारे पास क्या होगा? फोर ठीक है? अब मैंने आपको बताया था कि जब इस तरह से हो जाए एन और आर सेम हो जाए तो हम उसको एन फैक्टोरियल भी कह सकते हैं। लाजमी नहीं कि एन पी आर लिखें, आप इस पूरे को एन फैक्टोरियल भी बोल सकते हो, ठीक है? तो थ्री फैक्टोरियल मल्टीप्लाई बाय इस पूरे को हम फोर फैक्टोरियल भी कह सकते हैं, ठीक है? तो अब इस पूरे का आंसर क्या हो जाएगा? थ्री फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल का मतलब क्या हुआ? Three two one okay multiply by four का फोर फैक्टोरियल मतलब फोर थ्री टू वन इस पूरे को मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा जो आंसर आ रहा है वो आएगा वन फोर्टी फोर ये हमारे पास आंसर है, ठीक है? मैं एक दफ़ा दोबारा रिपीट कर दूँ क्वेश्चन। आपके पास क्वेश्चन ये था कि आप इस पूरे लेटर को रीज़न में से वॉवेल्स जो हैं उसको चूज़ करें पहले, उनको एक साथ लिखना है कम टुगेदर ठीक है, एक साथ आएँगे, बाकी जो वर्ड्स हैं उनमें चेंज हो सकता है, ठीक है? अब ए ई ओ इसको हमने साथ इकट्ठा कर दिया, बाकी जो अल्फ़ा अल्फ़ाबेट्स है उनको अलग अलग फॉर्म में लिख दिया। अब ये जो पूरा एक अल्फ़ा पूरा एक वर्ड बन रहा है वॉवेल्स का, इसको हमने कह दिया वन, बाकी एलिमेंट्स टू थ्री फोर, ठीक है, ये पूरा टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स बन गए फोर के। अब चेनिंग भी इन चारों के अंदर ही हो रही है, इन चारों को ही पिक करना है हमें, तो आर भी हमारे पास क्या हो गया फोर। अब ये जो आपने एक वर्ड बनाया है बेसिकली इसके अंदर थ्री वर्ड्स हैं, एक इसलिए बोला क्योंकि ये एक साथ आएँगे, इनके अंदर आपस में चेनिंग आएगी, लेकिन ये एक दूसरे से अलग, तीनों एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते। तो ये पूरा जो थ्री वर्ड्स अंदर बन रहा है इनके आपस में चेनिंग हो रही है, तो ये three words multiply by four total पूरे को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा वन फोर्टी फोर। ये हमारे पास थर्ड केस था। समझ में आ गया सबको?